नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9NEWS और आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी गुप्ता। कांग्रेस नेता अपने विवादित बयानों को लेकर अक्सर सुर्खियों में आ जाते हैं। अब मध्य प्रदेश के एक कांग्रेस नेता अपने विवादित बयान को लेकर चर्चा बटोर रहे हैं। दरअसल मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने एक सभा में कहा कि लड़कियों की शादी की उम्र 18 से बढ़ाकर 21 साल करने की बात पर समाज में बहस होनी चाहिए। इस बीच मध्य प्रदेश के पूर्व मंत्री सज्जन सिंह वर्मा ने इस मसले पर बेतुका बयान दे दिया है। अब इस पर विवाद खड़ा हो गया है। सज्जन सिंह ने कहा कि डॉक्टरों के अनुसार जब लड़कियां 15 साल में प्रजनन लायक हो जाती हैं तो शादी की उम्र 21 साल करने की क्या जरूरत है। जब पहले से ही शादी की उम्र 18 साल तय है तो 18 साल ही क्यों ना रहने दिया जाए। बता दें कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सोमवार को कहा कि देश में बेटियों की शादी की उम्र 18 से बढ़ाकर 21 साल करने के लिए समाज में बहस होनी चाहिए। चौहान ने कहा, कई बार मुझे लगता है कि समाज में बहस होनी चाहिए कि बेटियों की शादी की उम्र 18 रहनी चाहिए या इसे बढ़ाकर 21 साल कर देना चाहिए। मैं इसे बहस का विषय बनाना चाहता हूं। प्रदेश सोचे, देश सोचे, ताकि इस पर कोई फैसला किया जा सके। प्रदेश स्तरीय सम्मान अभियान की यहां शुरुआत करते हुए उन्होंने ये बात कही। इस अभियान का उद्देश्य है महिलाओं के खिलाफ अपराध के उन्मूलन में समाज की सक्रिय भागीदारी सुनिश्चित करना, महिलाओं और बालिकाओं के लिए सम्मानजनक और अनुकूल वातावरण तैयार करना और आम लोगों को कानूनी प्रावधानों के प्रति इस तरह जागरूक करना कि वे महिला सुरक्षा के प्रति अपनी जिम्मेदारी को निभा सके। सीएम शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि मध्य प्रदेश में अपराधियों पर अंकुश लगाने का काम पूरी ताकत से किया जाएगा। आम लोगों को कानून के राज का एहसास करवाया जाएगा। ऐसे में अब देखना होगा कि कांग्रेस आला कमान अपनी पार्टी नेता के इस बेतुके बयान पर क्या सफाई देती है। देश और दुनिया से जुड़ी ताज़ा तमाम अपडेट्स के लिए आप जुड़े रहिए SPN9NEWS के साथ। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर करें और हमारे चैनल SPN9NEWS को भी जरूर सब्सक्राइब करें।